आदेस आदेस जैस्त्री महाकाल मैं विक्रान तनात भैरो का पालिक तंत्र में आप सभी का स्वागत करता हूँ आज मैं आप लोगों के सामने एक बेहद ही चमतकारी प्रयोग लेके आ रहा हूँ और बेहद ही कारगर कह लेजिए यह मेरे परमपूजिनी गुर्देव विरनाथ जी के मुख से मुझे यह उपाय प्राप्त हुआ था जिनकी सनी की साढ़े साती चलती हो उनके लिए तो यह बहुत ही सटीक उपाय है यकीन मानिए अगर इस उपाय को आपने कर लिया एक ज्यारा दिन तो आपका कैसा भी सनी का प्रभाव हो सनी की कैसी भी विक्रित द्रिष्टी हो आपके उपर सनी बिलकुल अनकूल रहता है और सांत रहता है और साथ ही साथ इस उपाय को करने से हनुमान जी की आसीम कृपा प्राप्त होती है अब आपको क्या करना है वह सुनिए किसी भी चतुर्थी तिति से मंगल बार फसे या तो कोई भी मंगल बार हो पर विशेशकर चतुर्थी तिति हो और मंगल वार का दिन हो अब आपको क्या करना है कि मंगल वार के दिन ब्रह्म महूर्त में हनुमान जी के मंदिर का पट ना खुला हो, आपको मंदिर पहुच जाना है, मतलब कह लिजी कि 3.45-3.50 तक आपको मंदिर पहुचना ही पहुचना है, मंदिर का पट ना खुला हो, आपके साथ सामगरियां क्या होनी चाहिए, एक कडू का तेल, उसमें थोड़ी सी तिल, एक लड़ू और थोड़ा बजरंग वली वाला सिंदूर अब आपको क्या करना है सर्व प्रथम जाना है बजरंग वली की पंचो चार पूजा करने हैं और वह जो तिल और तेल लिये हुए हैं तो बजरंग वली की जिस पैर पर सनी भगवान दब्बे हुए हैं वहाँ पर उनको और पन कर देना है और एक लड़ू और एक सिंदूर बजरंग वली को चड़ा देना है और ऐसी बजरंग वली से कामना करनी है कि मेरे उपर जो भी सनी की कुद्रिष्टी हो या मेरे उपर भूत पिसाच भूत पली जिन बैताल का साया हो है प्रभू आप उन्हें दूर करि और मुझे आशिरबाद प्रदान करिए और ऐसा आपको मंगलवार से स्टार्ट करना है और ग्यारह दिन तक कंटीनियू करना है जैसे ही आपका चार दिन हो जाएगा तो आप देखेंगे कि आपके साथ चमतकारी तोर पर प्रभाव दिखना चालू हो जाएगा और यकिन मानिए यह बेहद ही बेहद ही कारगर और बेहद ही पावरफुल उपाय है जो मैं मुझे अपने गुरू के द्वारा प्रदान हुआ था वही चीज मैं आप लोगों के सामने सेयर कर रहा हूँ आप लोग इस उपाय को जरूर करिए और जरूर देखिए और अपना अनुभब बताईए कि कैसा रहा आदेश जैसरी महाकाल मेरे चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए एवं सेयर करिए